कि पिछले तीन सालों में मैंने अपने चार साथी डॉक्टरों के साथ मिलकर लगब 20 और गेन प्रांस्प्लांट किये हैं हर बार हर बार डॉक्यूमेंट्स में शोक विया जाता है कि पेशिंट डॉनर का फैमिली मिंबर है और प्रॉसेस लीगल है आज तीन साल के बाद एक बाईस साल के लड़के ने बताया कि उसकी किड्नी कुछ पैसे लेकर किसी बड़े बिजनसमैन को बेची गई है इंसान खाने के बिना लगभकती हत्तर दिनों तक जिन्दा रह सकता है पानी के बिना दस दिन हावा के बिना लगभकती इन मिनट मगर आत्म सम्मान के बिना रेडियो सिरी 91.25 पर आप सुन रहे हैं अपने लवगरु को मेरे सवालों ने अकसर लोगों को परिशान किया है तुम्हें समझ महीं आता है जो तुम्हें बताया जाता है इसकी लिए लोग मुझे हैं आरियो स्वाइको? स्वाइको कहता है बचपन में मा के साथ मंदिर गया था मा पूजा करने में रहती तो मैंने भी अपने आधे खाए समोसे भगवान के चर्णों में चड़ा दिये मगर पंडिर जी ने गुस्टे में मुझे एक जोजार थपड लगाया और बोले अरे मुर्ख भगवान समोसे नहीं खाते? मैंने भी गुस्टे में पूछ लिया तो यह आपके लड़ू और पेड़े भी कहां खाते? और अगर खाते हैं तो खिला के दिखाओ पंडिर जी के पास मेरी बातों का कोई जवाब नहीं था उस दिन पंडिर जी ने मुझे मंदित से निकाला और मैंने भगवान को अपने दो जब स्कूल में था तब प्रिंसिपल सर क्लास में स्पीच दे रहे थे कलाब के बीच ही निकलेंगे सचिन, कलाम, शारुख खान मैंने खड़े ओकर पूछ लिया सर इस्कूल चला रहे हैं या जेराउक्स की दुकान मेरे बेतु के सवालों की वज़ा से मुझे स्कूल से निकाल दिया गया जब स्कूल चोड़ रहा था तब मेरे दोस्त ने पूछा यार तुप पागल है क्या मैंने जाते-जाते कह दिया कि कभी स्कूल सी के लिए नोट के जरोक्स लेकर जाना दोस्त पता चल जाएगा आज मैं एक डॉक्टर हूँ और मेरा दोस्त बेरोजगारी का मरीज जब मेडिकल कॉलेज पहुँचा तो गल्फरेंड भी बैंगे एक दिन में उसने मेरे हाथों को अपने हाथों में लेकर कहा कि मैं तुम्हें कभी धोखा नहीं दोंगी मैंने पूछा तुम्हारे बाप को पता है कि आजा तू मेरे साथ हो वो बोली पागल हो क्या मैंने कहा जिस बाप ने तुम्हें हाथ पकड़कर चलना सिखाया तुम उसे धोका दे रही हो और यहां मेरा हाथ थाम कर कभी धोका न देने की कसमें खा रही हो कैसे यकीन कर लो गल्फरेंड के पास भी कोई जवाब न था फिर कुछ दिनों के बाद वही हुआ जो हरवादे का होता है कोई तीसरा आ गया हमारे बीच और वो कन्फ्यूज हो गई कि किस के पास जाओ मैंने उसे जाने दिया मेरे साथ रहकर वो किसी और को मिश करे इससे बहतर था कि किसी और के साथ रहकर वो मुझे मिस्स करे थोड़ा पागल तो हूँ मैं चली गई किसी और के साथ प्यार में विश्वास वैसे ही होता है जैसे हर सिग्रेट पीने वाले को विश्वास होता है कि उसे छोड़ कर पूरी दुमिया को कैंसर हो सकता है आज भी याद है वो दिन जब बाबु जी पड़ोस में रहने वाले असफाक मिया से राम मंदिर और बाबरी मस्जिद के मुद्दे पर बहस करके घर आये थे उन्होंने मुझे बताया था कि वोटिंग हो रही है योध्या में राम मंदिर बनना चाहिए या बाबरी मस्जिद तुम जाके अपना वोट दे आना मैंने कहा वोट तो मैं दे दूँगा मगर मुझे इतना बताये कि अगर मंदिर और मस्जिद इतनी जादा जरूरी है तो हर मरता हुआ हिंदू या मुस्लिम अपने आपको अस्पताल ले जाने को क्यों कहता है बाबु जी ने मुझे सब कुछ पताया मगर मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया जिस धर्ती की आजादी के लिए राम प्रसाद विस्मिल और अस्फाकुल्ला खान जैसे दिवाने मिलकर लड़े उसी धर्ती में आज लोग मंदिर और मस्जित के नाम पर आपस में लड़ रहे हैं और लोग कहते हैं कि मैं पागल है अज़े चाट कर काट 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 के थक चुड़े सब कहते हैं कुछ नहीं हो सकते हैं अब आप ही कुछ कर सकते हैं प्लीज मेरे बच्चे को बचा लिजे सर कि अज़े बच्चे कर दो कि अज़े बच्चे को अज़े बच्चे कर दो कि अज़े बच्चे को अज़े बच्चे कर दो कर दो कि अज़ें सिर्सूम्त li जोड़े हैं अपने दहर में चामाने वाला इतलो हां साहां से थे अट पाइब जोड़िये हां कामने कामने । चीफ अंधंयार्मी स्टाफ गेर्ल्न विपीन रावट सेंगा फारे इाजमा टीट बर थी इन विट बुट वर फिट टो इन जमों इन ख객 ए आब जी विलावाट टू जो इनोवाटिवे कि एक एक और हम यू सरी सिर्थ झाली कि जी इढ़ अगाराइ के इनकर शॉल सुन फइ। इनकर अगाराइ। I know that दिल का चमन उजडते देखा प्यार का रंग उतरते देखा हमने हर जीने वाले को धन दालत पे मरते देखा दिल पे मरने वाले मरेंगे भीकारी सच है दुनिया वालों के हम है नाडी प्यार को प्यार को